दुनिया में बढ़ते कोरोना के मामलों को देखते हुए आज कोरोना टास्क पोर्स की बैचक होगी वेडियो कॉन्फेंसिंग के जर्ये होने जारे इस बैचक में टास्क पोर्स के कमेटी सदस से मजूद रहेंगे राजो में कोरोना की स्थिति पर इस मीटिंग के दुरान चर्चा की जाएगी और कोरोना को लेकर केंडर सरकार के स्वास्तवन्त्राले के पत्र पर बाचीत की जाएगी कल ही केंडर सचप ने सभी राजो को एक पत्र लिखा है और सभी पॉजिटिव केसों की जीनोम सिक्वेंसिंग कराने के लिए कहा है और आज Corona Task Force की ये बैठक वीडियो कान्फेंसिंग के जर्ये आप से कुछ दिर बाद होने जा रही है ये बड़ी खबर है Corona Task Force की बैठक है आज अप से कुछ दिर बाद ये बैठक होगी हाला कि कल से ही केनर सरकार पूरे अलर्ट मोड में दिखाई दे रही है कल ही सभी राचों को अलर्ट कर दिया क्या है एक लेटर लिखकर कि जो भी पॉजिटिव केसिस आ रहे हैं उनकी जिनों सिक्वेंसिंग कराई जाए तो टास्क पोर्स के कमेटी के सदस्य इसमें मौचूद रहेंगे और ग्राउंड पर क्या सिचुएशन है कोरोना को लेकर इस बारे में बाचीत की जाएगी और अभी एतियातन क्या-क्या जो सतर्कता है वो बरतने की जरत है इस पर भी बाचीत इसमें हो सकती है बेसिकली जो ग्राउंड रिपोर्ट है जो टास्क पोर्स के सदस्य है जो कमेटी के सदस्य है उनसे ग्राउंड रिपोर्ट ली जाएगी और उसके बाद सरकार कुछ कदम उठा सकती है क्योंकि हम देख रहे हैं कि चीन, अमेरिका, कोरिया, ब्रेजील सबसे जादा जो हालत खराब है, वो चीन में हालत खराब है कोरोना के इतने केसिस वहाँ पर आ रहे हैं कि चीन में तो जो खाबर है उसके मताबिक की आने वाले 90 दिनों में तो 70% आबादी चीन की कोरोना से प्रभाविक हो सकती है तो एतियातन भारत ने भी अभी से मीटिंग्स शुरू कर दी है ग्राउंड रिपोर्ट लेना शुरू कर दिया है के इंदर सरकार की तरफ से ये बैठर कायूजन किया जा रहा है जिसमें सभी राज्जु से जो टास्क पोस्ट कमेटी के सबसे हैं वो जुडेंगे विडियो कांफेंसिंग के जर्ये और सभी से ग्राउंड रूपोर्ट ली जाएगी कि जो भी पॉसितिव केसे आ रहे हैं उनकी संख्या क्या है किस तरीके से डील कर रहे हैं ये टास्क पोस्ट के सबसे कोरोना पेशिंस है तो ये बड़ी खबर है अब से कुछ देर बाद ये बैठक होगी विडियो कांफेंसिंग के जर्ये ये बैठक होगी और जो बार बार सरकार ये भी सला दे रही है कि भीड में मास्क पहने एक बार फिर से मास्क पहने को सरकार की तरफ से कहा जा रहा है और ये भी दावा किया जा रहा है कि सरकार पूरी तरह से हर इस्तिती से निबटने के लिए तयार है लेकिन अभी से अपील भी की जा रही है लोगों से कि हो सकता है को तो भीड में जाने से बचें और अगर जा भी रही हैं आप लोग तो घीड में मास्क जरूर पहने और जिल लोगों ने अभी तक बूस्टर डोस नहीं लिया है बूस्टर डोस ले ले क्योंकि आफ़रा बेहत कम है देश में सर्फ 27 परसेंट लोगों ने भी बूस्टर डोस लिया है इस वज़े से बारबा सरकार की तरफ से ये अपील की जा रही है वही कोरोना को लेकर स्वास्त्य मंत्राले की बैचक होई कोरोना खत्म नहीं हुआ ये स्वास्त्य मंत्राले ने कहा है हर हालात से निपर्टिक ले तयार हैं बढ़ते कोरोना मामलों पर सरकार की नजर है कोरोना पर जानकारों के साथ मीटिंग होई है कोरोना जाच और निगरानी बढ़ाने के निर्देश दे दिये गए है तो जिस तरह से जब शिरवात में कोरोना आया था देश में तो चीन में हालात खराब थे लेकिन तब उस तरह से अलटनेस नहीं दिखी थी केंदर सरकार में लेकिन अब पूरी तरह से केंदर सरकार अलट दिख रही है मंसुपंडाविया के अगवाई में कोरोना स्वास्ते म पर याना भी अपने दर्शकों से अफील कर रहा है कि फिर से अलर्ट होनी की जरुवत है जिस तरह से अभी तक हम कोरोना को हराते आ रहे हैं एक बार फिर से हमें उसका उसी तरह से सामना करना पड़ेंगा बंदेंट प्रिकॉशन अगर हम उसतरह बढ़ रहे हैं तो अबनेन्द प्रिकॉशन के क्या मुत हैं पहली बात है कि खासी जुकाम इस मौसम में होता है हम ठंड के मौसम में हैं तो पहली अपील ये है कि खासी जुकाम वो रहा है तो आज की सिचुएशन को देखते हुए अपील करना चाहेंगे कि उसमें आप टेस्टिंग करना दीचे वो सकता है और 90 परसेंट चांस है कि शायद ये नौन कोविड लेकिन अगर हमने अरली सब्सक्राइब होता है तो हमें पूरी ताकत मिलेगी और हमें समझ रहे कि हम किस तरफ बढ़ रहे हैं